नमस्ते दोस्तों आपको मेरे उपी चैनल में सभी को स्वावत है और आज भी कुछ पास्टॉक्स के नाम लेके आया हूं जो कलके मार्केट के लिए हैं उसका बाई अनिसे लेवल देख लेते हैं और शुरू करने से पहले मैं कहना चाहता हूं कि मार्के डारेक्शन बहुत चीज़ है उस डारेक्शन को देख लीजिए और एक कोई रेक्मेंडेशन नहीं है सिर्फ चार्ट अनलाइज़ेशन हो रही है और इसका क्या साइकोलोजी है इसमें हम लोग सीख रहे हैं और दूसरी पॉइंट है फिश्र दिन मैंने जो वीडियो दाला था शोंबार के ल सब्सक्राइब है और दूसरी पॉइंट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उस दिन मार्केट बहुत बढ़िया था ए चीज़ ध्यान में रखते हुए आप मेरे स्टॉक्स को आपने वास्निस में रखिए जितने भी ट्रेड आप करते हो उसके साथ डारेक्शन देख लेना जरूरी है कि मार्केट में हर को स्टाक में नीजहिं होता है आज का हम लोग चार्ट लेवल पर ना पहला स्टॉक्स को मैंने श्टॉब कि इसमें बहुत अच्छी लास्ट रेस्टेंस था इसके उपर अगर चलने लेंगे तो आप आप करोगे और अगर 2444.30 के नीचे देख होते हैं तो आप इसको सेल करोगे कि यहां पर एक अच्छी सपोर्ट है तो आप इसको सेल करोगे और और चीज कहना चाहता हूं कि मार्केट को पहले देख लेना फोड़ी से मुव्मेंट देख लेना अगर चौपी मार्केट लग रहा है तो धोड़ी से दूर रहना कुछ भी मार्केट में कोई भी स्टॉक्स कोई भी स्ट्रेटिजी का हो पूछ भी करों वो फुटीज करते नहीं करते हैं कुछ काम नहीं करते हैं तो देपनेकी मार्केट डिया जारा पर दिया जारा है वो एक स्कॉलोजिल बेस्ट तो आपको 2444.32 नीचे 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 सेल करना है 2514.56 के उपर पाई करना है तार्गेट्स लेवल होंगे पील के 2548 और 2571 अगर सेल होते हैं अगर नीचे ब्रेकदाउन होते हैं तो 2415.75 या निक्स सपोर्ट जो है 2398 निक्स तॉक्स देख लेते हैं बिटानिया उस दिन भी दिये थे बिटेनिया फस्ट टर्गेट हिट किया था उसके बाद लास्क सेशन में 4803 उसने लो लगाया था तो मैं फिर भी अभी भी उस टॉक्स को मैं कहूंगा कि इसको सेल करना जरूरी है तो यहां पर बहुत अच्छी एक सपोर्ट जोन से और उपर भी एक जिसको अगर तोटते हैं 4,872 के ऊपर आप आई करोगे और 4,800.80 के निचे आप सेल करोगे टार्गेट जो होंगे 4,915 और 4,933 अगर निचे आते हैं तो 4,758 और 4,734 इसका सपोर्ट लेगे रहे हैं गासिम हम लोग चेक आउट कर लेते हैं कि पहले चीज मैं कहाना चाहता है कोई रेकमेंडेशन नहीं है हम लोग चार्च अनलाइज़ाशन पर जाते हैं और दूसरी पॉइंट इसका साइक्रोजी आप समझते को पोशिश की कीजिए मैं कोई इंडिगेटर दिखाने रहे हूं मैं मेरा जितने भी वीडियो से तो करके चलते हैं जादा तो जादा से जादा तो आप लोग को मैं इसलिए कर रहा हूं और इसके ऊपर कोई चीज नहीं होता है तो इसी बात है इसी रेजिस्टेंस के ऊपर अगर स्टॉक से चलने लगते तो थोड़ी सी मूवमेंट इसका मिलेंगे और अगर इस यहां पर एक अच्छी स्ट्रॉंग सपोर्ट है एक बार ब्रेक होए थे यह इस लेवल को जहाँ पर यहां पर यहां पर यहां पर सस्टेंग नहीं कर पाया तो मैं मानके चल रहा हूं कि यहां पर आके फिरसे पांट पैक किये हैं तो अगर एफ थाउजन सब्सक्राइब करते हैं उपर जाके क्लोश करते हैं तो 1121 अपका बाइलेवन्स होंगे निक्स टॉक्सर रैंको सिमेंट्स रैंको सिमेंट्स हम लोग देख लेते हैं और मैं सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस वीडियो जितना हो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जितना लाइक आप करोगे जितना आप अक्टिविटी यहां पर दिखाओगे तो उतना साए लोग इस वीडियो को देख पाएंगे और उसको भी हेल्प होगा सो सबसे रिक्वेस्ट है कि जरूर इसको लाइक कीजिए और यहां पर देच सकते हो कि रैंको सिमेंस एक रेंज बाउंड में हैं और 750.40 के उपर आम हैं इसको बाइबल मान के चल रहा हूं और 739.40 के नीचे इसका सेल लेवल से तो हम लोग आप आप देखी सकते हो इसी लेवल के अंदर बहुत बार आखे इसमें हाडल बनाया है तो अगर कोई भी से स्टेज में इसको तो हम लोग इंटरटरी लेवल में इसका अच्छी वैलूम बिल सकते हैं तो हम लोग अगर बाई करेंगे तो कि टार्गेस होंगा 760 एंड 765.25 मतलब रेजिस्टेंस इसका है और सेल अगर होता है तो 39.45 के नीचे हम लोग सेल लगाएंगे और 729.50 इसका पहला सपोर्ट है और इसका सगें सपोर्ट है सेले 25 लांस टॉक्स है आजनता फार्मा हम लोग अजनता फार्मा को भी देख ल अजनता फार्में में एक रेंज बाउंड में बहुत बार चले हैं इसमें ब्रेकाउट तो लगाया था मगर उसके बाद भी वहां से वो घिना चालू किया था फिल किसी रेंज में आके बैठ गया है तो हम लोग मान के चल सकते हैं कि 1398.25 के उसका पाई लेवल से और 1363.80 क इसका इसका अधारैक कारणाएन यहां पे अस्ट्रंक सपोर्ट है और यहां पे एक रिसिस्टेंस है यहां पर लुख सब्सक्रासराइटाय हो IT भी साइद cmide तो यह था आज कल के मार्केट के लिए 5 स्टॉक्स की रेकमेंडेशन बैसे तो गोड़ साइज स्टॉक्स है और इतना स्टॉक्स का नाम है इतना स्टॉक्स था नहीं सकते हैं मगर इसमें से चुन के मैं 5 स्टॉक्स आपको दिफा रहा हूं और कलकी मार्केट के लिए मैं सबसे पहले ही सुचना जाता हूं कि आप कोई सी मार्केट डारेक्शन के बिना कोई भी स्ट्राटेजी 100% में होता है आप अगर चलोगे तो मैं क्या कोई भी आपको हेल्प में कर सकता है तो यह स्टॉक्स आप अपने वास्टिस में रखिए अगर अगर वीडियो आपको अच्छे लगता है तो टेपने की लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके इसको शे और जा कि आपको अज़ आपको सकता है